नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियूज में तो चलिए बिहार की 10 प्रमुग बड़ी खबरों को जानते हैं अब बिहार में जमीन विवाद को लेकर पुरानी विवस्ता नीजी रहीती जमीन का केस DCLR देखेंगे जमीन विवाद से जुड़े मामलों के निप्टारे को लेकर नितीज सरकार एक के बाद एक फैसले कर रही है राज में नीजी रईयती जमीन के विवाद को लेकर विभाग में अब एक और बड़ा फैसला किया है भुमी सुधार उप समाहर्ता याने की DCLR अब नीजी रईयती जमीन के विवाद से जुड़े केस भी देखेंगे खास बात यह है कि किसी भी विवाद में उनकी तरब से दिये गए फैसले की अपिल अब सीधे प्रमंडलिया आयुक्त के कोट में की जा सकेगी DCLR की तरब से जमीन विवाद के फैसले को अमली जामा पहनाने की जिम्मेदारी अंचला अधिकारी और संबंदित फाने को होगी कदेश में पहले भी यह विवस्था लागू थी DCLR रहयती जमीन से जुड़े विवाद को देखते थे लेकिन 5 साल पहले इसे खत्म कर दिया गया था अब एक वार फिर 5 साल बाद DCLR को रहयती जमीन से जुड़े विवाद के निप्टारे की जिम्मेदारी दे दी गई है राज में जमीन विवाद की निराकरन अधिनियाव 2009 फिर से पुराने रूप में लागू हो गया है जिसके ताहत यहाँ अधिकार DCLR को मिला है राज सरकार के इस फैसले के बाद अब जमीन से जुड़े छोटी विवादों को लेकर लोग सीविल कोट नहीं जाएंगे सीविल कोट में ऐसे मामलों के निप्टारे में काफी लंबा वक्त लग जाता था DCLR कोट से फैसला जल्दी आ जाएगा और उसकी अपील भी कमिशनर कोट में की जा सकेगी बिहार में बंफर बहाली 65,000 युवाओ को नौकरी देने का एलान इन दो विभागों में होगी भरती बिहार में सरकारी नौकरी का इंतिजार कर रहे युवाओ के लिए बड़ी खुसकबरी है बिहार में सरकारी पदो पर बंफर बहाली निकालने वाली है लगबग 20,000 पदो पर युवाओ की भरती की जाएगी बिहार सरकार प्राथमिक बिद्दालयों और मैधमिक बिद्दालयों में सिक्चक बहाली करने वाली है बिहार में सिक्चकों के पदो पर बंफर भेकैंसी है राज में जल्दी 45,000 से अधिक सिक्चकों की बहाली होगी बिहार सरकार की केबिनेट की मीटिंग में यह भी निन्नय पारित हो गया है प्राथमिक स्कूलों में 4,518 सिक्षकों की बहाली होगी जबकि माधमिक स्कूलों में 5,334 सिक्षकों के बदों पर बर्ती की जाएगी बिहार में अब सरकारी कर्मचारियों पर नहीं कर सकेंगे के सरकार से लेनी होगी परमीसन बिहार में अब किसी भी सरकारी पदाधिकारी या कर्मचारी के खिलाब अपराधिक मामला दर्ज कराने से पहले सरकार से इजादत लेनी होगी सरकार ने इसको लेकर नया आदेश जा अवाला देते हुए सिक्षा विभाग ने राज के सभी सिक्षा पदाधिकारियों को निर्देशित किया है कि किसी भी सरकारी पदाधिकारी या करमचारी के विरुद अपराधिक मामला दर्ज करने से पहले सरकार से इजाज़त जरूरी है सिक्षा विभाग के अपर मुखे सचीव संजय कुमार ने राज के सभी RDDE, सभी DDO और सभी DPO को बिहार सरकार के एक पुराने आदेश का उल्ले करते हुए निर्देश दिया है कि किसी भी सरकारी पदाधिकारी या करमचारी के विरुद मुकदमा या प्राथमिकी दर्ज करने के सम्मन में राज सरकार के निर्णई के मुताबिक ही कारवाई की जाएगी प्राथमी की दर्ज करने के समय यह सुनिश्चित कर लेना होगा कि आरोपित सरकारी अधिकारी या कर्मी का दोस अप्राधिक प्रवरिति का है या नहीं परकारी अधिकारी या कर्मी के कारकलाप से यदि सरकार को छती होती है तो सरकार जो कि नियोजक है उसी को यह अधिकार प्राप्त है कि वहा उस कर्मी पर किस प्रकार की कारवाई करे पटना हाई कोट की बड़ी कारवाई जज को किया सस्पेंड बिना इजाजत स्टेशन नहीं छोड़ने का आदेश इस वक्त एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पटना हाई कोट ने एक जज को सस्पेंड कर दिया है बताया जाता है कि जज के खिलाप अनुसासनात्मक कारवाई अभी नहीं हुई है अगले आदेसों तक सस्पेंट किये गए जज को मुख्याले पटना सिविल कोट के साथ अटेच किया गया है आपको बता दे कि पटना हाई कोट ने पटना सिटी के एडिशनल डिस्टिक एंड सेशन जज जज जुवल कुमार सिनहा को ततकाल प्रभाव से निलंबित कर दिया है पटना हाई कोट ने बिहार जुडिसल सर्विस, कंटोल एंड रोल्स 2020 के रोल 6 के सब रोल एक में दी गई सक्तियों का इस्तमाल करते हुए ततकाल प्रभाव से यह कारवाई की है जाज के लंबित रहने या अगले आदेशों तक उजवल कुमार सिनहा को मुख्याले पटना सिविल कोट के साथ अटेज किया गया है आई कोट के आदेशानुसार प्रभारी रजिस्टार जनरल एस के पवार ने बताया कि आदेश के प्रभाव में रहने की अविधी तक उजवल कुमार सिनहा एडिशनल डिस्टिक एंड सेसन जज पटना सिटी बगैर पुरू अनुवत्ती के स्टेशन नहीं छोड़ेंगे निलंबन अवधी में उजवल कुमार सिनहा बिहार सर्विस कोड के नियम 96 के तहत जिवन यापन भत्ता के हगदार होंगे प्रधान मंत्री मोदी के जन्मदीन के मौके पर देश भर में टिकाकरन महाभ्यान का आयोजन किया गया था बिहार ने भी कल टिकाकरन के मामले में नया रिकॉर्ड बनाया जिसके बाद मौकमंत्री नितीस कुमान ने कोविड टिकाकरन महाभ्यान के तहत बिहार में रिकॉर्ड टिकाकरन के लिए बिहारवासियों को बधाई दी है एक मंत्री ने कहा है कि 17 सितमर को आयूजित कोविट टिकाकरन महाभ्यान के तहत 30,67,918 लोगों का टिकाकरन कर बिहार ने एक नया स्वरनिम अध्याय लिखा है अब तक उपलब्द आकडों के अनुसार पूरे देश में चलाये गए कोविट टिकाकरन महाभ्यान में बिहार प्रतमस्तान पर रहा है सियम ने तीस लेगाया कि कोरोना टिकाकरन महाभ्यान के तहर बिहार में 17 सितमर को 30,000,000 टिका लगाने का लक्ष निर्धालिप किया गया था लेकिन बिहार ने इस लक्ष को पार करते हुए 30,67,918 लोगों को टिकाकरन किया है जो अपने आप में एक बड़ी उपलब्दी ह बिहार में 12 का अलर्ट पटना समेत कई जीलों में तेज गरज के साथ बरसा की चितावनी बिहार में मौन्सुन अब कमजोर होने लगा है बावजुत इसके सितमर महने में छिटपुट तरीके से अलग-अलग इलाकों में बारिस हो रही है बिहार में मौसम बिभाग ने बा बारिस के आसार हैं राजधानी पटना और सहाबाद के कुछ जीलों समेत वैसाली में भी बारिस की चितावनी है राजधानी पटना में आज सुवा से ही मौसम का मिजाज बदला हुआ है सुवा से ही पटना सर और ग्रामिन इलाकों में बुनाबुदी हो रही है मौसम कस्मिर में आतंकी हमला बिहार के रहने वाले सक्स की मौत एक पुलिस कर्मी भी सहीद जम्मू कस्मिर में आतंगवादी निर्दोसों को निसाना बना रहा हैं कुलगाम के नेहामा इलाके में आतंकियों ने हमला किया है इस हमले में बिहार के एक व्यक्ति की मौत हो गई है एक अन्य गटना में पुलिस कर्मी के भी सहीध होने की सुचना मिली है ये दोनों ही हमले दक्षिन कस्मीर के कुलगाम में हुए हैं बिहार के रहने वाले व्यक्ति की पहचान संकर चौधरी के रूप में हुई है जो वहाँ पर मजदूरी करता था संकर चौधरी मूल रुप से बिहार के कटिहार जिले में पृत बिहार गाउं का रहने वाला था कुलगाम के डियेच पूरा इलाके के निहामा में इस्दित एक इट बंटे में वहाँ काम करता था जम्मू कस्मीर के पुलिस अधिकारियों ने बताया कि साम करीब 6 बज कर 5 मिनट पर आतंकियों ने पुलिस कर्मियों पर फाइरिंग की गोली लगने से गायल बंटू सर्मा को अस्पताल भेजा गया लेकिन रास्ते में ही उन्होंने दम तोड़ दिया रक्षा कर्मी हमलावार आतंकित की तलास में जुटे थे तब ही रात के करेव 8 बज के 50 मिनट में एक और हमले की खबर आई आतंकियों ने इस बार गैर इस्थानिय मजदूर को निशाना बनाया और मजदूर की हत्या कर दी हाल ही में आतंकियों ने स्रीनगर में 25 वर्षिय सब इंस्पेक्टर अरसत अहमद मीर की हत्या की थी अब अधिक पारदर्सिता के साथ परिख्चा लेगा बिप्यस्थी पुतली से करेगा अभ्यार्थियों की पहचान सेंटर पर लगेंगी जैमर पिहार लोकसेवा आयोग ने अभ्यार्थियों की पहचान के लिए अब नए तरीके को आजमाने का फैसला लिया है अभ्यार्थियों के पहचान अब पुतली को स्कैन कर किया जाएगा इसमा में आयोजित होने वाली परिक्षाओं में ही इसे लागो कर दिया जा सकता है VPSC अपने अभ्यार्थियों की पहचान अब आखों की पुतली से करेगा आयोग ने परिक्षा में पारदर्शिता के लिए इसकी शुरुआत करने का फैसला लिया है सुबे में इसमा VPSC के आयोजित परिक्षा में इसे सुरू कर दिया जाएगा आयोग की परिक्षा में इलेक्ट्रोनिक गजट से कदाचार की समभावना को सवाप्त करने के लिए यहां कदम उठाया गया है मेडिया रिपोर्ट के अनुसार प्रानम्भीक और मुईक परिक्षाव में अभ्यार्थियों की पुतली को स्कैन करके डाटा सुरक्चित रख लिया जाएगा इंटर्व्यू के दोरान भी अभ्यार्थियों के पुतली को स्कैन कर उनके डाटा से मिलान कराया जाएगा ताकि किसी भी तरह के कदाशार की कोई समावना नहीं रहे अगर मिलान के दौरान कोई गड़बड़ी पाई जाती है तो उस अभ्यारती पर केस दर्ज कराया जाएगा पंचाय चुनाओ को लेकर पड़ोसी राज्यों से लगी सीमा पर बढ़ी चौकसी बिहार नेपाल सीमा पर भी नाके बंदी बिहार में सांतेपोर्ण पंचाय चुनाओ कराना सरकार की प्राथमिक्ता में फिलाल सबसे उपर है राज निर्वाचन आयोग की तरफ से पंचाय चुनाओ की प्रक्रिया जारी है और इसे देखते हुए अब सुरक्षा को भी मजबूत किया जा रहा है बिहार में लगे अन राजो की सीमा पर चौकसी बढ़ा दी गई है बिहार के डीजेपी एसके सिंगल ने उत्तर प्रदेश जारकन और पस्चिम मंगाल के डीजेपी को पत्र लिखा है और सिमावर्ती इलाकों में सुरक्षा इंतिजामों को लेकर सयोग करने का आगरह किया है इतना ही नहीं बिहार के डीजेपी ने ससस्त्र सीमा बल यानि की एससबी के डीजेपी को भी पत्र लिखा है SSB के DG से आगरह किया गया है कि पंचाज चुनाव को लेकर सिमावर्ती इलाकों में 24 रखी जाए पंचाज चुनाव में पडोसी राज्जों से आने वाले अपराधी गरबड़ी कर सकते हैं सिमावर्ती इलाके में गरबड़ी के असंका को देखते हुए चोकसी बढ़ाने का फैसला किया गया है औरडर वाले इलाके पर खास तोर पर नाकेबंदी रखी जाएगी ताकि चुनाव के दोरान अपराधी या दबंग किस्म के लोग कोई गरबड़ी ना कर पाएं परोसी राजों के साथ साथ बिहार के नेपाल से सटी सीमा पर भी सुरक्षा मुस्तैद करने का फैसला किया गया है भारत की तरब से अर्ध सैनिक बल और स्सबी के जवानों की तैनाती सीमा वाले इलाकों में है नेपाल से बिहार या बिहार से नेपाल आने जाने को लेकर कोई रोक तो नहीं होगी लेकिन चुनाव के दौरान खुली सीमा का फायदा उठा कर कोई गड़बड़ी ना फैला पाए इसके लिए पूरी मुस्तेदी रखी जाएगी पेट्रोल डीजल की किमते कम नहीं होगी लेकिन जीएस्टी के दायरे से बाहर रहेंगे पेट्रोल डीजल की किमतों से जुड़ी इस बक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जीएस्टी काउंसिलिंग की हुई बैठक में पेट्रोल डीजल की किमतों को लिकर आम आदमी को ब पेट्रोल और डिजल की किमते फिलार GST के दायरे में नहीं रहेंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ है, हालाकि काउंसिल ने तेल विपनन कमपनियों को डीजल में मिलाने के लिए दी जाने वाली बायो डीजल पर GST 12 फिजदी से घटा कर 5 फिजदी कर दिया है, हालाकि इस छूट का फायदा तेल कमपनिया ग्राहकों को देती है बिहार में अब किसान बन गया करोडों का मालिक, अचानक से बैंक अकाउंट में आये 52 करोड रुपईे, बिहार में बीते कुछ दिनों से लोगों के बैंक अकाउंट में अचानक से धेर सारे पैसे आने के कई मामले सामने आ चुके हैं, ऐसा ही एक और मामला, अब पूर जीले से सामने आया है जहां अचानक एक बुजूर्ग के बैंक अकाउंट में 52 करोड आने से लोग हैरान है ये बात जंगल की आग की तरह पूरे इलाके में फैल गई है दरसल मुझफर पूर जीले के कट्रा थाना चेत्र के राम बहादूर साह अपने वृद्दा पिं है कि आखिर इतनी बड़ी रकम कहां से आई वुजूर्ग ने बताया कि वहाद खेती करके जीवन यापन करते हैं सरकार से यही मांग करेंगी कि वहाद उस रासी से कुछ हमें भी मुहाया करा दिया जाए जिससे हमारा बुढ़ापा गुजर जाए वहाद इसी मामले पर उ आज के सुर्खियों में बस इतना ही बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथे साथ अपने दोस्तों और इस्तेदारों में सेयर करना ना भोले धन्यवाद